आदरनिय बंधु माताव फे मेरी प्यारी बेहनों राधी राधी आप सभी का हमारी इस यूट्यूब चैनल जीवन की धारा पर बहुत-बहुत स्वागत है बंधु आज हम इस वीडियो में जेस्ट मास में किये जाने वाले दान दही चावल की कथा सुनेंगे जिसे सुनने सुनाने से भगवान शिरी हरी की क्रिपा से दुख दरिदर्ता का नाश होता है पाप ताप से मुक्ति मिलती है वे मनुश्य अंत में विश्णू लोग को पाता है कथा कहानी सुनने के बाद यदि आप हमारी चैनल पर नए हैं तो क्रिपे हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन सब से पहली आप तक पहुचे वीडियो को शेयर वे लाइक पे जरूर करें कथा के अनसार अलकापुरी नगरी में गोतम नाम का एक ब्रहामन निवास करता था ब्रहामन वेद वेदानतों को जानने वाला वेद शाष्तरों का ग्याता था लेकिन वेह बहुत ही गरीब था अपने परिवार का पालन पोशन भी धंग से नहीं कर पाता था इन सब से दुखी होकर वेह ब्रहामन शुब अशुब सभी करम करने लगा, उसने हर परकार का अच्छा बुरा कारे करना शुरू कर दिया, वेह चोरू का भी साथ देने लगा, प्रन्तु फिर भी उसकी शुधा शांत ना हुई एक बार वेह दूसरे देश को चला गया, उसने अपने कुटंब यानी की परिवार का भी त्याग कर दिया, और दूसरे देश जाकर भी जब उसे अपनी जीविका का कोई साधन ना मिला, तो उस पाप बुध्धी ने शमचान में अपना डेरा डाल लिया, और वहां मृतकों क के नाम से दिये जाने वाले प्रेत पिंड को लेने लगा, इस परकार शमचान में रहते हुए वहे बली भोजन करने लगा, और अपना जीवन यापन, समय बीता गया, एक बार जेस्ट मास आने पर, वहे नित्ये की भाती बली भोजन से प्रापत दही चावल का सेवन करने लगा, तो उसने पहले शमचान में उपस्तित, कवमों और अन्य पक्षियों को वहे भोजन दिया, और फिर स्वयम किया, और अब वहे हर रोज ऐसा ही करने लगा, समय बीता और वहे ब्रहामन एक दिन मृत्यू को प्रापत हो गया, मृत्यू उपरांत यम के दूत उसे ले ने पहुच गए, यम दूतों को देखकर वहे रोने लगा, पर तभी उसने देखा कि अचानक एक विमान आकास से नीचे उत्रा, उसमें से दो देव दूत बाहर निकले और ब्रहामन के पास आकर उसे आदर सहीत विमान में बिठाने लगे, यह देखकर यम के दूत कहने ल इसलिए यम आग्या से हम इसे यम लोक लेकर जाएगे, तब भगवान विष्णू के दूत बोले नहीं ये ब्रहामन हमारे साथ भगवान विष्णू के लोक को जाएगा, जब यम के दूत ना माने तो विष्णू दूतों ने उन्हें मार मार कर भगा दिया दोनों दूत यमराज के पास पहुँचे जाकर सारा व्रतान सुनाया और कहा आज विश्नु दूतों ने हमारे साथ ऐसा वहवार किया है अपने दूतों की बास सुनकर यम देव क्रोधितों उठे और अपने भेसे पर सवार होकर वहाँ पहुच गए जहां विश्नु दूत उस ब्रहामन को लेने गए थे वहां पहुँच क्रोधित यम देव ने विश्नु दूतों पर परहार करते हुए उन्हें भगा दिया और ब्रहामन को लेकर यम लोग की तरफ चल पड़े यम देव से पीडित विश्नु दूत भगवान विश्नु के पास कए और जाकर उन्हें सारी बाज्यों की त्यों बता दी यह सुनते ही विश्नु चीकरोधितों उठे उन्होंने इंद्रादी देवताओं को आग्या दी कि वे यम देव के पास जाएं और उन्हें समझाएं क वह ब्रहामन विश्णू लोक में ही आएगा जब सभी देवता यम देव के पाद जा कर उन्हें समझाने लगे तो यम देव ने कहा मुझे इस ब्रहामन का कोई सद करम दिखाई नहीं देता जिससे कि यह विश्णू लोक में जाए इसने जीवन परियंत बुरे कारे किये ब्रहामन होते हुए भी शुब अशुब करमों को जानते हुए भी इसने सब कुछ किया यहां तक की प्रेत पिंड में दिये जाने वाले भोजन का भी यह सेवन करता रहा अतै यह यम लोक की यातना ही भुगतेगा इंद्रादी देवताओं के समझाने पर भी जब यम देव ना माने तो देवता यम देव से युद्ध करने लगे यम देव के दंड के परहारों के आगे वहें जादा समय रुक ना सके और दसों दिशाओं की और भागने लगे और अंत में जाकर भगवान विष्णु से सब व्रतांत कह दिया तब भगवान अत्यंत क्रोधितो उठे और अपने सुदर्शन चक्र द्वारा यम देव का मस्तक धर से अलग कर दिया भगवान शिरी हरी को इस परकार क्रोधित देख इंद्रादी देवता ब्रह्मा जी को आगे कर शिरी हरी के स्तुति करने लगे देवताओं द्वारा की गई स्तुति से परसन होकर भगवान शिरी हरी का क्रोध शान्त हुआ तो उन्होंने देवताओं से वर मांगने को कहा, तब देवोंने वर के रूप में यमराज का जीवन मांग लिया परसन होकर भगवान चिरी हरी ने यम देव को पुने जीवित कर दिया यम देव को भी अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने भगवान से शमा याचना की यम देव को शमा करते हुए भगवान विश्णू ने सभी देवों को जेस्ट मास में दही चावल दान करने की महिमा को बताते हुए कहा कि उस ब्रहामन ने जेस्ट मास में दही चावल का दान किया भले ही अंजाने में किया इसलिए वे हैं मेरे लोग में आनी का अधिकारी है भगवान बोले इस परकार जो भी मनुश्य भक्ती भाव के साथ जेस्ट मास में दही चावल का दान ब्रहामनों को करेगा को और पक्षियों को दही चावल का भोजन कराएगा वह मृत्यु उपरांत मेरे ही लोग को आएगा इसमें कोई संशय नहीं है अपने मुक से जेस्ट मास में दही चावल के दान का महत्तम बताकर भगवान व्यकुन्थ लोग को चले गए और सभी देवता अपने अपने लोगों को बोलो विश्णु भगवाने की जै पन्धु भगवान चरी हरी की कृपा आप वे आपके परिवार पर सदैब बनी रहे आपका घर आंगन खुश्यों से महता रहे इन्ही शुप कामनाओं के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यावाद राधी राधी